मैं उद्धे तारिया आज जो मैंने कवीता लिखी है वो एक शक्स के बारे में है जिसका ब्रेक अब हो जाता है तो ब्रेक अब के बाद वो लड़की से थोड़ा हिसाब किताब कर रहा है तो उससे पहले दो लाईने लिखी है अभी वह बैठे बैठे पहले वो बोलूँआ फिर अपनी कवीता पर आऊँगा दो पंक्तिये इस प्रकार है प्यार करने आई थी कर लिया लेकिन इसका फायदा उठाना ना था धोका देना था तो दे दिया अब यादों में आऊना कवीता का शीर्शक है अच्छा हुआ जो हुआ अच्छा हुआ और कवीता के बोल कुछ इस प्रकार है तू चली गई अच्छा हुआ लेकिन शायद आती ही ना तो शायद जादा अच्छा होता मैं कोई टाटा अंबानी नहीं जो मेरे पास समय की कमी हो मैं कोई टाटा अमबानी नहीं जो मेरे पास समय की कमी हो लेकिन मेरे ईन 5 साल, 3 महीने, 2 दिन का हिसाब दे जाती तो शायद अच्छा होता क्या है कि कस्मे और वादों में बहुत आगे थी तू लेकिन किस्तों में भी उनमें से कुछ एक निवा जाती तो शायद अच्छा होता आखिरी कई सालों में मैंने हर एक ख्वाब में देखा था तुझे अगर उनमें से फकत 10-20 भी निवा जाती तो शायद अच्छा होता याद करना उन रातों को जब तुझे सुलाने के लिए मैं अपनी नींद उड़ाया करता था मेरी हर उस एक नींद का हिसाब दे जाती तो शायद अच्छा होता रोज सुबै अलाम की तरह जो मैं कॉल पे तुझे जगाया करता था शायद मेरी हर एक कॉल का हिसाब दे जाती तो शायद अच्छा होता मुझे छोड़ दिया कोई नहीं मगर नया नहीं फसाया होता तो शायद अच्छा होता मेरी जूटी कसमे खा खा कर तो मार दिया था तुने मुझे तो क्यों ना उसके आगे भी मेरी कसमे खा लेती तो शायद अच्छा होता बड़ी आसानी से कह दिया था तुने कि जी लेना मेरे बगैर लेकिन अगर जीने का तरीका भी सिखा जाती तो शायद अच्छा होता याद करना अपनी वो हर एक बात जब तू कहती थी कि हर एक पल याद रखेंगे हम याद रखना अपनी वो बात जब तू कहती थी कि हर एक पल याद रखेंगे हम लेकिन जो तूने मुझे ही बुला दिया उसका हिसाब दे जाती तो शायद अच्छा होता मेरे हर एक खत और फूल को तो लोटा दिया था तूने मेरे हर एक खत और फूल को तो लोटा दिया था तुने लेकिन उन फूलों की खुजबूओं को लोटा देती तो शायद अच्छा होता सुन एक बात सुन एक बात आज किसी ने नहीं पूचा मुझसे कि बाबू खाना खाया या नहीं फिर भी मैंने भर पेट खाना खाया आज सुन मेरी एक बात कि आज किसी ने मुझसे पूचा नहीं कि बाबू खाना खाया या नहीं खाया फिर भी भर पेट खाना खाया मैंने लेकिन जरा उस खाने का स्वाद लोटा देती तो शायद अच्छा होता और अंतिम पंक्तियां और लाइटर नोट थोड़ा संजीदा महल हो गया तो अंतिम पंक्तियां लाइटर नोट पे घंटो घंटो बाइक पर यहां वहां दिल्ली की गलियों में बहुत घुमाया था मैंने तुझे घंटो घंटो बाइक पर यहां वाँ दिल्ली की गलियों में बहुत घुमाया था मैंने तुझे भई सुन पैटरोल महेंगा है अगर पैटरोल का भी हिसाब दे जाती तो शायद अच्छा होता बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद